मेरा नाम अमर्दत है और मैंने इस रमजान में इसलाम कबुल किया है मैं आपका बहुत बड़ा फ्रेंट हूँ और मैंने इसलाम सच्छी नियत और दिल से किया है मेरा सवाल यह जाकिर भाए कि इसलाम कबुल करने के लिए खत्ना कराना जरूरी है या नहीं भाए साथ माशाला इस रमजान में अल्ला ने हिदायत दियों और अमन का मजभब कबूल फरमाये मैं दूआ करता हूँ आप आपकी इन्शाला जद्ध ज़यत के कबूल फरमाये इस दुन्या और आखरत में इन्शाला आप सफलता पाएंगे आपका सौना था, जब गैर मस्लिम मस्लिम बनता है, इसलम कबोल जरब करता है, तो खतना करना जरूरी है के नहीं? खतना करना जब एक इनसान मुसलमान बनता है तो फर्ज नहीं है लेकिन सुन्नत मौकिदा है फर्ज नहीं है लेकिन सुन्नत मौकिदा है अन्य बहुत अहिम सुन्नत है It is recommended क्यों? क्योंकि कई वज़े है आप शाय जानते है कि साइन्स सरक्की करने के बाद साइन साज ये कहती है कि जब एक बच्चा पैदा होता है पैदा होने के बाद अगर उसकी खत्ना होती है तो उसे बहुत कम चांसेज है कार्सिनूमा अफ दे पीनिस कैंसर अफ दे पीनिस होने के बहुत कम चांसेज है इसी तरीके से कई बिमारिया है कई बिमारिया है जो खत्ना करने के वज़े से ये बिमारिय उस लड़के को उस आदमी को हो नहीं सकती जो शक्स खत्ना कर चुका है उसको एड्स के चांसिस और कम है ऐसे कई रिसरुचिस है आप अगर मेरा कसट सुनेगे साइन्स के बारे में इसमें और डीटे से कहा हूँ कि क्यूं खत्ना करने को कहा गया इसलाम में तो मुहमस Connat की सुनत है खत्ना करना चे बहुत एम सुनत है करें तो बहुत अच्छा है लेकिन इसलाम में फर्ज नहीं है Hope the answer is a question.